नमस्कार, आइए आज हम बात करते हैं नई शिक्षा नीति पर। आज हम बात करेंगे भारत के उच्च शिक्षा नीति के विषय में या शिक्षा नीति के विषय में, और ये प्रणाली देखेंगे कि कैसे विश्व की अन्य प्रणालियों से भिन्न है। This this topic is very important for UGC NTA NET paper one के लिए, जो पार्ट टेन के अंतर्गत आपका है सेक्शन हायर एजुकेशन सिस्टम। तो उसके अंतर्गत इस यूनिट को हम कवर कर रहे हैं और इसके अंतर्गत हम भारत में जो शिक्षा नीति है या शिक्षा प्रणालियाँ हैं उसके विषय में आपको जानकारी प्रदान करेंगे और ये वीडियो बहुत अधिक इंपॉर्टेंट हो जाता है नेट स्टूडेंट्स के लिए। तो आइए देखते हैं भारत की नई शिक्षा नीति किस प्रकार की है। 21वीं सदी में प्रभुत्व सूचना और ज्ञान के संचालित समाज का रहा, क्योंकि इन जो हमारे पास टेक्नोलॉजी है, कम्युनिकेशन है, उससे क्या होता है कि सूचना बहुत तेजी से व्यापक रूप से फैल रही है और ये सूचना क्या कर रही है, ज्ञान के साथ आ रही है। औद्योगिकरण और आर्थिक विस्तार से दुनिया में तकनीकी बदलाव हो रहे हैं और ये तकनीकी बदलाव मानव की के ज्ञान के स्तर में भी लगातार वृद्धि करते चले जा रहे हैं। अगर हम ये बात कहें कि वर्तमान जगत में सूचना ने पूरे विश्व को वास्तव में बहुत ज़्यादा संकुचित कर दिया है। आज विश्व की सारी जानकारी एक पल में हमें इस सूचना तकनीक से तुरंत प्राप्त हो जा रही है। ऐसे में विश्वविद्यालयों से सामाजिक बदलाव में महत्वपूर्ण भूमिका निभाने और 19वीं सदी से पारंपरिक रूप से चले आ रहे एक विषयी ढांचा की बाधा को तोड़ने की उम्मीद की जा रही है। अब लगता है कि हमको न्यू एजुकेशन सिस्टम को एक्सेप्ट करना पड़ेगा, एडॉप्ट करना पड़ेगा और कोविड नाइन्टीन ने इस पहल पर सोचने पर विवश कर दिया है। तो एक तरफ तो आपकी न्यू सूचना प्रौद्योगिकी या तकनीकी और दूसरा कोविड नाइन्टीन जैसा इफेक्ट ने हमें अपनी शिक्षा व्यवस्था पर पुनः विचार करने के लिए सोचने पर विवश कर दिया है और इसका परिवर्तन हम देख सकते हैं कि मूलभूत ढांचे से लेकर के अंतिम चरण तक परिवर्तन आज दिखाई पड़ रहा है। समाज के विकास में शिक्षा का महत्व सर्वोपरि है, जो प्रौद्योगिकी और आर्थिक वृद्धि लेकर के आता है, टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट, और वास्तव में इससे इकोनॉमिक डेवलपमेंट कहीं ना कहीं आत्मसात हो जाता है।
समाज का सर्वाधिक विकास तभी हासिल किया जा सकता है जब लोगों के चहुमुखी विकास के लिए शिक्षा का स्तर बढ़ाया जाए। अगर किसी देश में एडुकेशन का लेवल बढ़ेगा तो एडुकेशन का लेवल बढ़ने से वास्तव में ह्यूमन जो होंगे वहाँ पर स्किल्ड ह्यूमन होंगे और ये स्किल्ड ह्यूमन कहीं ना कहीं उस देश के लिए अच्छे हैं, उस देश में आर्थिक बदलाव में श्रेष्ठ भूमिका निभा रहे हैं। समाज की आकांक्षाएँ, मूल्य विकास की प्राथमिकताओं के लिए उच्च शिक्षा अहम रोल अदा कर रहा है और इन इन सब का नियमित मूल्यांकन और सुधार किया जाना अपेक्षित है, किया जाना चाहिए। अगर हम वर्तमान में बात करें तो पैंतालीस हजार से अधिक उच्च शिक्षण संस्थानों के साथ भारत के पास दुनिया की सबसे बड़ी उच्च शिक्षा प्रणाली है। यानी हमारे पास पैंतालीस हजार उच्च शिक्षा संस्थान इस समय है। साल 2001 में इसमें चार गुना वृद्धि देखने को मिली, लेकिन ये सेक्टर अब भी अपर्याप्त फंडिंग के कारण, क्योंकि इनके पास आज भी जो फंड है वो उसकी क्राइसिस है, छात्रों को जो रोज, रोजगार युक्त शिक्षा प्राप्त नहीं हो पा रही है, ठीक है, कहीं ना कहीं ये प्रॉब्लम अभी भी है। अध्यापन के निम्न स्तरीय मानक हैं, जो हमारे पास एडुकेशन क्वालिटी है, ठीक है, जो टीचिंग क्वालिटी है, ये भी अभी लो लेवल का है। खराब गवर्नेंस है और जटिल रेगुलेटरी प्रक्रिया है, जिससे हमारे पास चुनौतियाँ उच्च शिक्षा में अब बहुत ज्यादा होती चली जा रही हैं। भारत की जनसंख्या का जो ट्रेंड है उसके आधार पर ये जल्दी ही चीन को पीछे छोड़ करके दुनिया की सबसे अधिक आबादी वाला देश बन जाएगा। और जब हमारा भारत सबसे बड़ी आबादी वाला देश बन जाएगा तो हमारे पास उच्च शिक्षा यानी शिक्षा व्यवस्था को लेकर के चुनौतियाँ और अधिक होती चली जाएँगी। इस लिहाज से आने वाले वर्षों में उच्च शिक्षा की मांग भी अब तेज से बढ़ने जा रही है। और आपने देखा होगा अभी हाल ही के दिनों में रसिया और यूक्रेन जो वार चल रहा है उसमें एक बात तो निकल के आई कि यूक्रेन में कितने लो, अधिक लोग उच्च शिक्षा के लिए पलायन किए हैं और वहाँ पर कार्य कर रहे हैं। तो कहीं ना कहीं हमारे सिस्टम में प्रॉब्लम्स हैं, उसके कारण लोगों का पलायन हो रहा है और लोग उच्च शिक्षा के लिए अन्य देशों पर लगातार निर्भर हैं। भारत में उच्च शिक्षा प्रणाली पहले चुनिंदा लोगों की जरूरतें पूरी करने के मकसद से तैयार की गई थी। कुछ सेलेक्टिव पर्सन थे, सेलेक्ट कम्युनिटीज थे, उनके लिए तैयार किया गया था।
अब उसे ज़्यादा लोगों के काम लायक बनाने के लिए बदलाव किया जाना चाहिए, क्योंकि अब एजुकेशन सारे व्यक्तियों की नीड्स थी। पहले अंग्रेजों के समय में वास्तव में कुछ व्यक्ति ही शिक्षित वर्ग थे, उनको गवर्नेंस करना था, तो हमारी शिक्षा एकमुखी थी, लेकिन नहीं, आपको हमको बहुमुखी शिक्षा की आवश्यकता है जो सभी व्यक्तियों को क्या हो करे, फ्रूटफुल हो सभी व्यक्तियों के लिए, ताकि उस उस शिक्षा के माध्यम से वो अपनी जीविकोपार्जन कर सके तथा अन्य क्षेत्र के विकास में भी योगदान कर सके। देश में अभी एक हजार तितालीस विश्वविद्यालय हैं, that is most important data, ठीक है, अपडेट होता रहता है, इसको चेक करते रहिए। इसमें से उनचास केंद्रीय विद्यालय विश्वविद्यालय, 405 राज्य विश्वविद्यालय, 135 राष्ट्रीय महत्व के संस्थान, 126 डीम्ड टू बी यूनिवर्सिटी और 328 निजी विश्वविद्यालय। इसके अलावा बयालीस हजार तीन सौ तितालीस कॉलेज और ग्यारह हजार सात सेवन सेवन नाइन स्टैंड एलोन संस्थान है। इस प्रकार यानी जो हम कह सकते हैं कि भारत का जो उच्च शिक्षा व्यवस्था है वो बहुत बड़ी एक व्यवस्था है और ये लगातार बढ़ती जा रही। इस डेटा को आपको और अधिक अपडेट करने होंगे। उच्च शिक्षा में अभी करीब 3.5 करोड़ छात्र छात्राओं ने दाखिला ले रखा है। इनमें से 1.96 करोड़ छात्र और 1.89 करोड़ छात्राएं हैं। ठीक है, लगभग रेशियो बराबर है, लेकिन थोड़ा सा अभी छात्रों का रेशियो कम है। यानी कुल इनरोलमेंट का उनचास परसेंट जो फीसदी वो फीमेल गर्ल्स स्टडी कर रही हैं और साल 2025 तक उच्च शिक्षा में दाखिला लेने वालों में सबसे अधिक छात्र और छात्राएं विश्व में केवल भारत में होंगे। ठीक है, तो इस प्रकार हम जो हमारा इनरोलमेंट बिहेवियर है जैसे बढ़ रहा है, वो देखिएगा कि 2025 तक भारत के स्टूडेंट सबसे ज्यादा इनरोलमेंट रेशियो में, हम लोग सबसे इनरोलमेंट रेशियो की बात नहीं करते, इनरोलमेंट बिहेवियर में अगर हम बात करें तो सबसे उच्च पर हम लोग आ जाएंगे। और सन 2030 तक उच्च शिक्षा ग्रहण करने वाले सबसे अधिक युवा भारत में ही होंगे। अगर हम बात करते हैं कि उच्च शिक्षा में क्या-क्या चुनौतियां हैं, तो भारत की उच्च शिक्षा प्रणाली दुनिया की सबसे बड़ी प्रणाली होने के बावजूद इसमें अनेक चुनौतियों का सामना वर्तमान में करना पड़ रहा। ये चुनौतियां कौन-कौन सी हैं, इनको देखते हैं। सबसे पहले पठन पाठन की गुणवत्ता, क्वालिटी ऑफ एजुकेशन भारत में आज बहुत लो है।
ठीक है, सरकारी निजी भागीदारी, ठीक है, जो पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप की बात करते हैं वो भी आज प्रॉब्लम जनरेट कर रहा। विदेशी संस्थानों का प्रवेश, जो आपके पास रिसर्च क्षमता में वृद्धि और फंडिंग की आवश्यकता है, क्योंकि रिसर्च क्वालिटी में आज भी गुणवत्ता काफी कम है। इनोवेशन, हमारे देश में इनोवेशन की आवश्यकता है। अंतर्राष्ट्रीयकरण, हमारी एजुकेशन को वर्ल्ड लेवल पे बनाने के लिए इसको इंटरनेशनलाइजेशन करना बहुत जरूरी है और उसके लिए आवश्यक है कि हमको अपनी क्वालिटी ऑफ एजुकेशन को बढ़ाना होगा और हमको इंटरनेशनल लेवल का जो सिलेबस है उसको सेलेक्ट करना होगा। वैश्विक अर्थव्यवस्था की बदलती मांग, ठीक है, आज वर्ल्ड इकोनॉमी में जो डिमांड है वो चेंज हो चुकी है और उस डिमांड के अनुरूप हमको उच्च शिक्षा प्रोवाइड करनी होगी। तो ये एक बड़ी प्रॉब्लम है। आगे हम बात करते हैं तो उच्च शिक्षा के क्षेत्र में बढ़ती मांग को देखते हुए बीते दो दशकों में अनेक प्रयास हुए हैं। ठीक है, गवर्नमेंट ने वास्तव में बहुत कुछ कार्य किया है उच्च शिक्षा में और इसी का परिणाम आप देख सकते हो, नेशनल एजुकेशन पॉलिसी को आप देख सकते हो, और लेकिन चुनौतियाँ भी लगातार उभरती चली आ रही हैं। अखिल भारतीय उच्च शिक्षा सर्वेक्षण ए I S H E, ठीक है, के अनुसार 18 से 23 वर्ग में भारत का ग्रॉस इनरोलमेंट रेशियो 27.1 फीसदी है। ठीक है, ये आपका data A S I H S का उन 2019-20 का है, क्योंकि कोविड के कारण ये एन एस एच I का data, A I S H E का डेटा थोड़ा सा प्रभावित हुआ है, लेकिन वर्तमान में भी ये डेटा फीड हो चुका है, तो जल्द ही इसकी रिपोर्ट आ जाएगी। लेकिन अगर मैं बात करता हूं 2019-20 तक, तो ग्रॉस इनरोलमेंट रेशियो GER की बात करता हूं तो 27.1% है। ये छत्तीस दशमलव सात फीसदी के वैश्विक औसत से बहुत कम है। यानी अभी भी हमको इस सेक्टर में इनरोल ग्रॉस इनरोलमेंट रेशियो में काम करना होगा और वर्ल्ड का जो ग्रॉस इनरोलमेंट रेशियो 36.7 उसके लेवल पे पहुंचने के लिए अभी थोड़ी सी मेहनत करनी होगी। छात्र जो शिक्षा ग्रहण करते हैं और रोजगार के लिए उन्होंने जिस कौशल की जरूरत होती है उनमें भी बहुत बड़ा अंतर है। आज भारत में जो भी उच्च शिक्षा में एजुकेशन प्रदान की जाती है वो स्किल्डफुल नहीं है जितनी स्किल्डफुल होनी जरूरत है, आवश्यकता है। ठीक है, इसका प्रमुख कारण है उच्च शिक्षा संस्थानों में गुणात्मकता की कमी। जो क्वालिटी एजुकेशन है आज भी हमारे उच्च शिक्षा संस्थानों में कुछ गिने चुने संस्थानों को छोड़ दीजिए, बल्कि अन्य संस्थानों में ये नहीं उपलब्ध है, जिसके कारण आज हमको जैसे कौशल की आवश्यकता है वैसे कौशल युक्त हमको रोजगार के लिए छात्र नहीं मिल रहे हैं।
इसके अलावा पाठ्यक्रम में कौशल विकास का न होना भी एक कारण है। आप एक स्किल डेवलपमेंट का सिलेबस जरूर ऐड करिए। उच्च शिक्षा संस्थान में इन दिनों शिक्षकों की भीषण कमी से जूझ रहा। वैसे गवर्नमेंट ने इस दिशा में काफी अधिक प्रयास किया, लेकिन आज भी कॉलेज हैं जिसमें से कुछ सब्जेक्ट के टीचर अवेलेबल नहीं है, जिनको हम लोग गेस्ट या आपको कॉन्ट्रैक्ट में रखना पड़ रहा है। अनुमान है कि संस्थान में 30 से 40 फीसदी फैकल्टी की जगह आज भी खाली है, क्योंकि उन पदों के लिए योग्य लोग नहीं मिल रहे हैं और इससे छात्र शिक्षक अनुपात असंतुलित हो गया है। तो एक बड़ी प्रॉब्लम इस समय आ गई है, ठीक है, स्टूडेंट टीचर रेशियो की भी। हाल ही के दशक में सरकारी और सरकारी सहायता प्राप्त उच्च शिक्षा संस्थानों में फंडिंग का ट्रेंड देखें तो केंद्रीय विश्वविद्यालयों को ज्यादा फंडिंग हुई है, जो सेंट्रल यूनिवर्सिटीज हैं, और हमें व्यवस्था को मजबूत बनाने के जरूरत है ताकि गुणवत्ता युक्त सुनिश्चित हो सके और रोजगार पाने में ग्रेजुएटों की संख्या बढ़े। अगर हम गुणवत्ता युक्त शिक्षा इन छात्र छात्राओं को प्रोवाइड करेंगे तो निश्चित रूप से ये अपनी रोजगार जो सबसे महत्वपूर्ण आवश्यकता है उसको फुलफिल करेंगे और देश का आर्थिक विकास भी तेज हो सकेगा। रिसर्च और अध्यापन को अलग करने के लिए अनेक प्रयासों की आवश्यकता है, ठीक है। रिसर्च एक अलग एक्टिविटी है और अध्यापन एक अलग एक्टिविटी है, ठीक है। तो इसको आज हमने देखा कि यूनिवर्सिटीज में रिसर्च और अध्यापन दोनों को मिक्स करके कार्य किया जाता है, ठीक है। कॉलेजों में अध्यापन की एक्टिविटी ज्यादा होती है और रिसर्च की एक्टिविटी बहुत कम होती है। इस प्रकार हमको इन दोनों मोड पर फोकस करना होगा, रिसर्च पर और अध्यापन पर, और इनको अलग करने के लिए अनेक प्रयास करने होंगे। और बदलते समय के साथ लचीले पाठ्यक्रम की भी आवश्यकता है और पाठ्यक्रम तय करने और कौशल विकास में नियोक्ता की भागीदारी बढ़ानी चाहिए और इसके अलावा अंतर विषयी शिक्षा के अवसर उपलब्ध कराए जाने चाहिए और गुणवत्ता युक्त अध्यापन की कमी, पुराने पढ़ चुके पाठ्यक्रम और पुरानी शिक्षण विधियों ने प्रशिक्षित फैकल्टी की कमी की समस्या को और अधिक बढ़ा दिया। इस प्रकार अगर आप वर्तमान आधुनिक तकनीक के अनुरूप कार्य करना नहीं सीखेंगे तो कहीं ना कहीं हमारे पास उच्च शिक्षा में लगातार चुनौतियां बढ़ती चली जाएंगी। छात्रों को विभिन्न तरह के स्किल विकसित करने का प्रयास या अवसर मिले। Analytical reasoning, critical thinking, problem solving और कोलैबोरेटिव वर्किंग जैसे स्किल शामिल है। अगर इन डायमेंशंस को हम उच्च शिक्षा में शामिल करें, such as analytical reasoning, such as critical thinking, such as problem solving, such as collaborative working जैसे स्किल हैं, इनकी पढ़ाई और इनका मूल्यांकन इस तरह से हो कि छात्रों को रटने ना पड़े और वास्तव में वो समझ के काम करें, तो निश्चित रूप से उन वो गुणवत्ता युक्त शिक्षा प्राप्त कर सकेंगे।
बहुविषयी रिसर्च के अवसर न होने के कारण विज्ञान और समाजशास्त्र दोनों में क्वालिटी रिसर्च की कमी है और इससे उद्योगों के साथ जुड़ाव भी प्रभावित होता जा रहा है। उच्च शिक्षण संस्थानों में विभिन्न चुनौतियों के समाधान के लिए रचनात्मक और गैर पारंपरिक सोच का होना भी आवश्यक है। आज हमको मॉडर्नाइजेशन के दौर में, तकनीकी के दौर में हमको एक्सेप्ट करना पड़ेगा। आज की प्रौद्योगिकी आधारित वातावरण में क्विक रिस्पॉन्स कोड, जिसको आप लोग कहते हैं क्यू आर सी, के साथ open education source O E R और massive open online course M O O C MOOC जिसको आप कहते हो, के रूप में अनेक संसाधन उपलब्ध कराने होंगे। मतलब कि कहीं ना कहीं प्रौद्योगिकी के वातावरण में हमको अपनी शिक्षा व्यवस्था को भी ढालना होगा और हमको ऑनलाइन एजुकेशन के माध्यम से अपने टीचरों को, अपने छात्रों को एडुकेट करना होगा, तब भी इस प्रकार की चुनौतियाँ यानी उच्च शिक्षा में जो क्वालिटी है, जो उच्च शिक्षा में एक रचनात्मकता है, उसको हम लोग ला सकेंगे। कोविड 19 के समय में जब शारीरिक दूरी यानी जो फिजिकल डिस्टेंसिंग की बात की गई थी, एक नया सामान्य बन गई और ऑनलाइन संसाधनों और रिमोट लर्निंग टूल का इस्तेमाल ज़्यादा प्रासंगिक हो गया। अर्थात कहीं ना कहीं ऑनलाइन एजुकेशन को प्रमोट करने का कार्य कोविड 19 ने किया और फैकल्टी को इस तरह प्रशिक्षित किया जाना चाहिए कि वो ऑनलाइन एजुकेशन प्रोवाइड करने में कोई भी कोताही न बरतें। वो और स्टूडेंट दोनों को मन मुताबिक यानी जैसी उनको क्वालिटी एजुकेशन चाहिए वैसे हम ऑनलाइन एजुकेशन प्रोवाइड कर सकें। उन्हें उत्साही, इनोवेटिव और प्रयोगधर्मी रहे तथा पढ़ने पढ़ाने में टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल में सक्षम हो सके। कोई टीचर या स्टूडेंट्स ये ना कह सके कि मैं इस सॉफ्टवेयर से अनभिज्ञ हूँ और इसे मुझे ऑपरेट करने में आज भी समस्या आ रही है। तो वर्तमान नए वातावरण को स्वीकार करने की क्षमता छात्र तथा शिक्षक दोनों में होना अनिवार्य है। गवर्नेंस के मौजूदा मॉडल से उच्च शिक्षा संस्थानों की स्वायत्तता प्रभावित होती है। इसका एक कारण तो ये कि सरकार और नियामक विश्वविद्यालयों के छोटे-छोटे कामों में भी हस्तक्षेप करना चाहते हैं। इसके अलावा क्वालिटी सुनिश्चित करने की कमजोर व्यवस्था, संस्थानों के प्रदर्शन से उनकी फंडिंग को न जोड़ने और पारदर्शी व्यवस्था न होने से आज समस्याएँ लगातार बढ़ती चली जा रही हैं। उच्च शिक्षा में पेशेवर मैनेजमेंट के जरिए उत्कृष्ट शिक्षा हासिल करने के लिए नए गवर्नेंस मॉडल की इस वर्तमान में आवश्यकता है, जिसमें पारदर्शिता हो, समानता हो, जवाबदेही हो और समावेशिता जैसे विशेषताओं को शामिल किया जाना चाहिए। संस्थानों को विकेंद्रीकृत गवर्नेंस की शिक्षा की दिशा में कदम बढ़ाना चाहिए ताकि कामकाज के विभिन्न स्तरों पर स्वायत्तता, जवाबदेही, लचीलापन, विश्वास और पारदर्शिता कायम हो सके और भावी जरूरतों को पूरा करने वाला विश्वविद्यालय बनाने के लिए रेगुलेटर को भी अपनी भूमिका बदलने की आवश्यकता वर्तमान में अपेक्षित की गई है। वास्तव में इस वैश्वीकरण और प्रतिस्पर्धा के साथ शिक्षा के अंतरराष्ट्रीयकरण को देखते हुए उच्च शिक्षा संस्थानों को पारंपरिक विश्वविद्यालय प्रशासन का तरीका अब छोड़ना होगा। अब हमको विश्व की मांग के अनुसार अपनी उच्च शिक्षा व्यवस्था में परिवर्तन लाना होगा। 19वीं सदी की जरूरतों पर आधारित है, उन्हें आधुनिक पेशेवर गवर्नेंस को अपनाना चाहिए। अगर प्रशासनिक मशीनरी मशीनरी में अनिवार्य कौशल, जानकारी और नजरिए का अभाव है तो वो प्रगतिशील समाज की जरूरत के मुताबिक नहीं चल रही है। तो हमें आवश्यकता है कि प्रशासनिक मशीनरी को भी वर्तमान परिवेश में, प्रौद्योगिकी के युग में ढालना होगा, उनको भी ट्रेंड करना होगा, तभी हमारी उच्च शिक्षा और अधिक तेज चल सकेगी। वो विश्वविद्यालय के विकास में बाधक बनेगी। बदलती सामाजिक जरूरत, वैश्विक ट्रेंड के मुताबिक लचीला, पारदर्शी, विकेंद्रीकृत, स्वायत्त और जवाबदेह गवर्नेंस संस्थान को आगे बढ़ाने में बड़ी भूमिका निभा सकेगा। विश्वविद्यालयों के लिए ई गवर्नेंस कार्यक्रम की संकल्पना, उन्हें लागू करने के साथ एक ईआरपी सिस्टम भी विकसित करने की वर्तमान में आवश्यकता है, ताकि प्रशासन और छात्रों और स्टाफ लोगों के बीच सूचनाओं का सहज आदान प्रदान हो सके। कभी कभी स्टूडेंट या टीचर कहते हैं कि हमको जानकारी नहीं है, तो आपको एक ऐसा ई गवर्नेंस कार्यक्रम चालू करना होगा ताकि छात्र, स्टाफ और जो अन्य लोग हैं उनको समय पे सूचना मिल जाए। ठीक है, इससे आंतरिक कार्यों में गति आएगी और गुणवत्ता में भी सुधार होता चला जाएगा। कागजी कार्रवाई और जानकारी मुहैया कराने में लगने वाले समय में कमी, लागत में कटौती, पर्यावरण संरक्षण, सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी आधारित टूल के इस्तेमाल से उत्पादकता, कार्यक्षमता, ग्राहक संतुष्टि बढ़ेगी। पारंपरिक तरीकों से अकादमिक प्रतिलिपि सत्यापन अब अतीत की बात हो जानी चाहिए। संस्थान आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और ब्लॉकचेन जैसे आधुनिक टूल के इस्तेमाल से तेज, कम खर्च, ज्यादा निपुणता के साथ कार्य को अंजाम दे सकेंगे। इस प्रकार पठन पाठन की प्रक्रिया सभी छात्रों को प्रभावी होनी चाहिए। वे निर्धारित नतीजों को प्राप्त कर सके, जिससे उनकी सोच, उनके व्यवहार पर दीर्घकालिक, महत्वपूर्ण और सकारात्मक असर हो। ये बात शिक्षा प्रणाली में मूल है। उच्च कोट की शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए आवश्यक है कि पढ़ाने का पारंपरिक तरीका, जो ट्रेडिशनल हमारा मेथड है, उसको बदलना होगा और आधुनिक प्रौद्योगिकी आधारित तकनीकों को हमको स्वीकार करना होगा। इसके लिए ट्रेनिंग की व्यवस्था सभी टीचरों के लिए की जानी चाहिए।
संस्थान में भी इसकी मदद करे। ये महत्वपूर्ण है कि उच्च शिक्षा संस्थान दुनिया में सर्वश्रेष्ठ पठन पाठन का तरीका अपनाए, ठीक है, और विश्व स्तरीय पाठन पाठन का तरीका अपनाए, तभी हमारा देश तेजी से आगे बढ़ेगा और हम क्वालिटी एजुकेशन के साथ बढ़ें, ये भी हमको सोचना होगा। अध्यापन और मूल्यांकन के प्रभावित वैश्विक तरीके अपनाकर फैकल्टी के पेशेवर विकास और मौजूदा तथा भावी जरूरतों के मुताबिक प्रौद्योगिकी आधारित इकोसिस्टम विकसित करके श्रेष्ठ पठन पाठन सुनिश्चित किया जा सकता है। अगर हम भारत की बात करते हैं तो भारत टिकाऊ विकास के दम पर आगे बढ़ना और विश्व प्रणेता बनना चाहता है। इस अगर ऐसा करना, उसे आगे बढ़ना है और विश्व प्रणेता बनना है तो उसे भारत को यानी ज्ञान में, रिसर्च में, इनोवेशन के क्षेत्र में आगे आना होगा और इस मिशन में युवाओं को प्रभावी माध्यम बनाना चाहिए और इसके लिए हमें आधुनिक तकनीकों को स्वीकार करना होगा। इसके लिए त्रिस्तरीय नजरिया अपनाने की आवश्यकता। पहले हमें उच्च क्वालिटी के मानव संसाधन तैयार करने हैं। हमको एजुकेशन के माध्यम से अच्छी क्वालिटी के मानव संसाधन तैयार करेंगे जो दुनिया के सर्वश्रेष्ठ समकक्ष हों और जिनमें रिसर्च और इनोवेशन की गहरी समझ हो, जो विवेचनात्मक और गैर परंपरागत तरीकों की सोच सकें। दूसरा, रिसर्च और इनोवेशन के लिए बड़ी संख्या में वैश्विक एक्सीलेंस केंद्र स्थापित करने की जरूरत है। वैश्विक एक्सीलेंस केंद्र जहां पर हम अपने मानव संसाधन, टीचरों को या स्टूडेंट्स की गुणवत्ता को इंप्रूव कर सके, जिसका समाज और अर्थव्यवस्था के साथ-साथ मजबूत जुड़ाव हो। तीसरा, रिसर्च और इनोवेशन का फोकस बदलकर राष्ट्रीय प्राथमिकताओं को केंद्र में रखा जाना चाहिए, तभी हमारी उच्च शिक्षा एक श्रेष्ठ उच्च शिक्षा के रूप में परिवर्तित हो सकेगी। अगर हम बात करते हैं रिसर्च और इनोवेशन इकोसिस्टम विकसित करने के लिए उच्च शिक्षा संस्थानों को अपनी रिसर्च नीतियों में इनोवेशन तथा विचार प्रकोष्ठ को शामिल करना चाहिए। विश्वविद्यालयों तथा कॉलेजों में सामूहिक अंडर ग्रेजुएट रिसर्च की शुरुआत करनी चाहिए। इनसे उच्च स्तर के अनुसंधान का आधार तैयार होगा। तो हमको अंडर ग्रेजुएट लेवल पर अपने रिसर्च को प्रमोट करना होगा, तभी हम एक अच्छे मानव संसाधन को तैयार कर सकेंगे। फैकल्टी की मदद और विश्वविद्यालय इंफ्रास्ट्रक्चर के इस्तेमाल से छात्रों को नई चीजें विकसित की हैं। विश्वविद्यालय को उनका पेटेंट कराना चाहिए, ठीक है, जो भी चीजें नई रिसर्च करें उनको पेटेंट कराएँ। उच्च क्वालिटी के रिसर्च के लिए फैकल्टी को पुरस्कृत किया जाना चाहिए। विश्वविद्यालयों को इनोवेशन केंद्र और समस्या समाधान के बीच भी कड़ी होनी चाहिए। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भारत की रैंकिंग अभी भी बहुत नीचे है। क्यू एस रैंकिंग में 2020 में शीर्ष 100 संस्थानों में कोई भी भारतीय संस्थान नहीं है। शीर्ष 200 में केवल तीन संस्थान भारत के हैं। शीर्ष अगर मैं 500 की बात करता हूँ तो मात्र आठ संस्थान हैं जो भारत के इसमें सम्मिलित हैं और शीर्ष 1000 संस्थानों में केवल भारत के 21 संस्थान हैं जो इस लिस्ट में सम्मिलित हैं। इसलिए हमको अंतरराष्ट्रीय स्तर पर रैंकिंग में सुधार करना होगा और इसके लिए भारत सरकार को ठोस कदम, ठीक है, तथा कठोर कदम उठाने होंगे। अध्यापन और रिसर्च की क्वालिटी में, देखिए टीचिंग और रिसर्च की क्वालिटी में सुधार, डॉक्टरेट अनुपात, संस्थान की आय, रिसर्च से होने वाली आय, अंतर्राष्ट्रीय सहयोग, पुराने छात्रों, शिक्षकों को मिली पहचान, फैकल्टी को पुरस्कृत करना और सम्मानित करके एकेडमिक प्रतिष्ठा तैयार करनी होगी, तभी हम उच्च शिक्षा में व्याप्त जो भी बदलाव हैं उनको हम कर सकते हैं, यानी इन बदलावों को हम ला सकते हैं। नियोक्ताओं में प्रतिष्ठा होनी चाहिए, इसके लिए सक्षम और नई सोच वाले ग्रेजुएट हमको तैयार करने होंगे और उद्योगों के साथ इनका जुड़ाव पर फोकस होना चाहिए। अंतर्राष्ट्रीय छात्र अनुपात बेहतर हो, खासकर पड़ोसी देश के छात्रों को दाखिला देने पर जोर रहे, अंतर्राष्ट्रीय फैकल्टी रखने पर जोर दिया जाए, ठीक है, ताकि हमारा जो इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी के रूप में या इंटरनेशनल उच्च शिक्षा को हम लोग डेवलप कर सकें। इनोवेशन और एंटरप्रेन्योरशिप, एंटरप्रेन्योरशिप जिसको कहते हो, पर फोकस के साथ फंडिंग करना चाहिए। अंतर्राष्ट्रीय और राष्ट्रीय स्तर पर असाधारण फैकल्टी और छात्रों के व्यक्तिगत प्रदर्शन को दिखाया जाना चाहिए, तभी हम उच्च शिक्षा को श्रेष्ठ से श्रेष्ठतम की ओर पहुंचा सकते हैं। तो ये हमने देखा कि भारत की उच्च शिक्षा की की दिशा में बहुत अधिक प्रयासरत है और नई तकनीक को भी भारत सरकार स्वीकार कर रही है, लेकिन अभी हमारी मंजिल काफ़ी दूर है। अभी भी हमको बहुत कार्य करना है ताकि भारत की उच्च शिक्षा श्रेष्ठ से श्रेष्ठतम तक पहुंच सके। So much thank you.